स az generative AI की मदद से आप actually data multimodals कि लाता है multimodals का मतलब है कि आप इसको multiple type data दे सकते आप इसको tax data दे इसको audio दे इसको video दे इसको image दे इसको graph data दें इसको extra image दें इसको architecture कि कोई आपकी 3D Max वगरे के पर जो बने वे होते हैं आप इसको किसी भी type का data दें इसको read करता है analyze करता है आपको reply करता है वह application जिसे बनाने में आपको कमभेश एक से देर सान लगता था वह एक week में बना सकते maximum test और हर चीज़ से बुज़र आप like chat dev यह इस तरह के खुद हम platform बनाएं ठीक है agents हम बनाएं दुनिया उसको इस्तमाल के लिए वह पूरे के पूरे product end-to-end आपको बना के देंगे